आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे टाटा पावर स्टॉक के बारे में और इसके साथ ही बजाज फाइनेंस चुकि उसके क्यो आई पी आये हैं तो उसको भी डिस्कस करेंगे इस समय स्टॉक 272 के उपर जब तक नहीं जाता है तब तक जो इसका ओल टाइम हाई 290 प्ल इस जोन का भी वेट करेंगे तो एपिसोड में आगे बरहें से पहले प्रीमियम टेलिग्राम को जोईन करके डिस्क्रिप्शन के लिंक से एकाउंट ऑपेन करें जिससे आपको एक्टिव टेडिंग कम्निटी लेर्निंग ग्रूप में जोड दिया जाएगा टाटा पावर और कोलेबरेट विट तॉली गंग क्लब टू पेप दवे ऑफ ग्रीन मोबिलिटी इन कलकाता ये एक बरी छोटी न्यूज है जो कलकाता से ग्रीन मोबिलिटी को ले करके आई डिलेबरी आउट एस्टेंडिंग तो दिखी रहा है डिलेबरी देखेंगे तो काफी भेथर तो दिखी रहा है ट्रेंड जो है वो भी पोजेटिव है लेकिन इसके चार्ट को देखें तो ये इस समय क्या है हायर हाय और हायर लो एक बार ये सपोर्ट ब्रेकडाउन हुआ 256 का तो ये प्रोबिलिटी क्या है कि 228 तक के लेबल्स भी दिखेंगे इसलिए हमने कहा लॉ ट्रेडिंग जोन भी कहते हैं बजाज फाइनेंस और टैम हाई के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है कंपनी ने 10,000 करोर के फंटरेज करें हैं और ये काफी बेहतर खवर है और यहां से इसके बुक वैल्यू अगें जो है एक्सपेंड होते हुए दिखेंगे और इसके अलाव के आसपास 4-5-6 दिन-7 एक्सपेंड करें इसके बाद ये बरा ट्रेंड आपको जो है नियर अराउंड 8400 से लेकरके 9000 तक के सोटम ट्रेंड दिख सकते हैं इस समय डैरेक्ट बाइंग करने से बचेंगे क्यों क्योंकि यहां से वन साइडेड ट्रेंड रहा रिजेक्शन रहा यहां टाइम स्पेंड करके ब्रेक आउट चाहिए नहीं तो अगें यह लोवर साइड जो है 7400-7600 तक के लेवल्स भी दिख सकता है ओबराल ट्रेंड पोजिटिव है इसली 3000 तक के लेवल नेक्स 3-5 मन्त में दिख सकता है